C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 7, भिन्न। पृष्ठ 161। 7.8 समान भिन्न। समान हर वाली भिन्न समान भिन्न यानी लाइक फ्रैक्शंस कहलाती हैं। इस प्रकार एक बटा पंद्रह है, दो बटा पंद्रह है, तीन बटा पंद्रह है, आठ बटा पंद्रह है, सभी समान भिन्न हैं। क्या सात बटा सत्ताईस और सात बटा अट्ठाईस समान भिन्न हैं? इनके हर भिन्न हैं, अतः ये समान भिन्न नहीं हैं, ये असमान भिन्न यानी अनलाइक फ्रैक्शंस कहलाती हैं। समान भिन्नों के 5 युग्म और असमान भिन्नों के 5 युग्म लिखिए। 7.9 भिन्नों की तुलना। सोहनी की थाली में साढ़े तीन यानी तीन एक बटा दो रोटियाँ हैं और रीता की थाली में दो दो बटा चार रोटियाँ हैं। किसकी थाली में अधिक रोटियाँ हैं? स्पष्टतः सोहनी के पास 3 से अधिक रोटियाँ हैं और रीता के पास 3 से कम रोटियाँ हैं, अतः सोहनी के पास अधिक रोटियाँ हैं। अब आकृति 7.12 में दर्शाई भिन्नों एक बटा दो और एक बटा तीन पर विचार कीजिए। पूर्ण के एक बटा दो का संगत भाग उसी पूर्ण के एक बटा तीन के संगत भाग से स्पष्ट रूप से बड़ा है, अतः एक बटा दो एक बटा तीन से बड़ी है। परंतु प्रायः भिन्नों में यह बताना इतना सरल नहीं होता कि इनमें कौन सी भिन्न बड़ी है। उदाहरणार्थ एक बटा चार बड़ी है या एक बटा पाँच। इसके लिए हम भिन्नों को आकृतियों से दर्शाने की सोच सकते हैं, जैसा आकृति 7.12 में है। परंतु आकृतियाँ बनाना सदैव सरल नहीं होता, विशेषकर जब हर 13 जैसे हों। अतः हमें भिन्नों की तुलना करने की कोई क्रमबद्ध विधि ज्ञात करनी चाहिए। विशेष रूप से समान भिन्नों की तुलना करना सरल है, इसलिए हम पहले समान भिन्नों की ही तुलना करते हैं। प्रयास कीजिए। 1. आप जूस की बोतल का एक बटा पांचवां भाग प्राप्त करते हैं और आपकी बहन को उस बोतल का एक तिहाई भाग मिलता है। किसको अधिक जूस मिलता है?
पृष्ठ एक सौ बासठ। सात दशमलव नौ दशमलव एक, समान भिन्नों की तुलना। समान हर वाली भिन्न समान भिन्न होती हैं। इनमें से कौन सी भिन्न समान भिन्न हैं? दो बटा पाँच, तीन बटा चार, एक बटा पाँच, सात बटा दो, तीन बटा पाँच, चार बटा पाँच, चार बटा सात। आइए दो समान भिन्नों तीन बटा आठ और पाँच बटा आठ की तुलना करें। तीन बटा आठ, पाँच बटा आठ। दोनों भिन्नों में पूर्ण को आठ बराबर भागों में विभाजित किया गया है। इन आठ बराबर भागों में से हम तीन बटा आठ और पाँच बटा आठ के लिए क्रमशः तीन और पाँच भाग लेते हैं। स्पष्ट है कि पाँच भागों का संगत भाग तीन भागों के संगत भाग से बड़ा है, अतः पाँच बटा आठ तीन बटा आठ से बड़ा है। ध्यान दीजिए कि लिए गए भाग अंश से प्राप्त होते हैं, अतः यह स्पष्ट है कि समान हरों वाली दो भिन्नों के लिए बड़े अंश वाली भिन्न बड़ी होती है। चार बटा पाँच और तीन बटा पाँच में चार बटा पाँच बड़ी भिन्न है। ग्यारह बटा बीस और तेरह बटा बीस में तेरह बटा बीस बड़ी है, इत्यादि। प्रयास कीजिए। एक, कौन सी भिन्न बड़ी है? एक, सात बटा दस या आठ बटा दस। दो, ग्यारह बटा चौबीस या तेरह बटा चौबीस। तीन, सत्रह बटा एक सौ दो या बारह बटा एक सौ दो। ऐसी भिन्नों की तुलना करना क्यों सरल है? दो, निम्न को आरोही क्रम में लिखिए और साथ ही अवरोही क्रम में भी लिखिए। ए, एक बटा आठ, पाँच बटा आठ, तीन बटा आठ। बी, एक बटा पाँच, ग्यारह बटा पाँच, चार बटा पाँच, तीन बटा पाँच, सात बटा पाँच। सी, एक बटा सात, तीन बटा सात, तेरह बटा सात, ग्यारह बटा सात, सात बटा सात। सात दशमलव नौ दशमलव दो, असमान भिन्नों की तुलना। दो भिन्नें असमान होती हैं यदि उनके हर भिन्न भिन्न हों। उदाहरणार्थ एक बटा तीन और एक बटा पाँच असमान भिन्न हैं। दो बटा तीन और तीन बटा पाँच भी असमान भिन्न हैं। पृष्ठ एक सौ तिरसठ। समान अंश वाली असमान भिन्न। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं जिनमें कुछ भाग छायांकित है।
एक बटा तीन, एक बटा पाँच। असमान भिन्नों एक बटा तीन और एक बटा पाँच के एक युग्म पर विचार कीजिए जिसमें अंश समान हैं। एक बटा तीन बड़ी है या एक बटा पाँच। एक बटा तीन के लिए हम एक पूर्ण को तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं और उसमें से एक भाग लेते हैं। एक बटा पाँच के लिए हम एक पूर्ण को पाँच बराबर भागों में विभाजित करते हैं और उसमें से एक भाग लेते हैं। ध्यान दीजिए कि एक बटा तीन में पूर्ण को एक बटा पाँच की तुलना में कम भागों में विभाजित किया गया है। अतः एक बटा तीन में प्राप्त बराबर भाग एक बटा पाँच में प्राप्त बराबर भागों से बड़े हैं। चूँकि दोनों स्थितियों में हम एक ही यानी एक भाग ले रहे हैं, इसलिए पूर्ण का एक बटा तीन दर्शाने वाला भाग उसके एक बटा पाँच दर्शाने वाले भाग से बड़ा है। अतः एक बटा तीन एक बटा पाँच से बड़ा है। इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि दो बटा तीन दो बटा पाँच से बड़ा है। इस दशा में स्थिति पहले जैसी है, केवल यह अंतर है कि अंश एक न होकर दो है। पूर्ण दो बटा पाँच के लिए दो बटा तीन की तुलना में अधिक बराबर भागों में बांटा गया है। अतः दो बटा तीन की स्थिति वाला प्रत्येक बराबर भाग दो बटा पाँच वाली स्थिति के बराबर भाग से बड़ा है। अब हम बराबर भागों की समान संख्या ले रहे हैं क्योंकि अंश समान हैं। अतः पूर्ण का दो बटा तीन दर्शाने वाला भाग उसके दो बटा पाँच दर्शाने वाले भाग से बड़ा है, इसीलिए दो बटा तीन दो बटा पाँच से बड़ा है। उपरोक्त उदाहरण से हम देख सकते हैं कि यदि दो भिन्नों में अंश समान हों तो दोनों भिन्नों में छोटे हर वाली भिन्न बड़ी होती है। इस प्रकार एक बटा आठ एक बटा दस से बड़ी, तीन बटा पाँच तीन बटा सात से बड़ी, चार बटा नौ चार बटा ग्यारह से बड़ी इत्यादि है। आइए दो बटा एक, दो बटा तेरह, दो बटा नौ, दो बटा पाँच, दो बटा सात को बढ़ते हुए यानी आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। ये सभी भिन्न असमान भिन्न हैं, परंतु इनके अंश समान हैं। अतः जितना हर बड़ा होगा भिन्न उतनी ही छोटी होगी। पृष्ठ एक सौ चौंसठ। सबसे छोटी भिन्न दो बटा तेरह है क्योंकि इसका हर सबसे बड़ा है। इस क्रम में अगली तीन भिन्न दो बटा नौ, दो बटा सात, दो बटा पाँच हैं। सबसे बड़ी भिन्न दो बटा एक है, इसका सबसे छोटा हर है। अतः आरोही क्रम में भिन्न दो बटा तेरह, दो बटा नौ, दो बटा सात, दो बटा पाँच, दो बटा एक हैं।
प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित भिन्नों को आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। ए एक बटा बारह, एक बटा तेईस, एक बटा पाँच, एक बटा सात, एक बटा पचास, एक बटा नौ, एक बटा सत्रह। बी तीन बटा सात, तीन बटा ग्यारह, तीन बटा पाँच, तीन बटा दो, तीन बटा तेरह, तीन बटा चार, तीन बटा सत्रह। सी उपरोक्त प्रकार के तीन और उदाहरण लिखिए तथा उन्हें आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। मान लीजिए हम दो असमान भिन्न दो बटा तीन और तीन बटा चार की तुलना करना चाहते हैं। ऐसा करना तब संभव होगा जब हम दोनों भिन्नों के हरों के भाग किसी तरह से बराबर बना लें, अर्थात उनके हर बराबर बना लें। एक बार ऐसा कर लेने पर जो समान भिन्न प्राप्त होगी उसके अंशों के भागों की तुलना करके भिन्नों की तुलना सरलता से की जा सकती है। आइए पुनः दो बटा तीन और तीन बटा चार को लें और इनकी तुल्य भिन्न ज्ञात करें। अब दो बटा तीन बराबर चार बटा छह बराबर छह बटा नौ बराबर आठ बटा बारह बराबर दस बटा पंद्रह बराबर आदि आदि। इसी प्रकार तीन बटा चार बराबर छह बटा आठ बराबर नौ बटा बारह बराबर बारह बटा सोलह बराबर आदि आदि। दो बटा तीन और तीन बटा चार में समान हर बारह वाली तुल्य भिन्न क्रमशः आठ बटा बारह और नौ बटा बारह हैं, अर्थात दो बटा तीन बराबर आठ बटा बारह है और तीन बटा चार बराबर नौ बटा बारह है। चूंकि नौ बटा बारह आठ बटा बारह से बड़ी है, इसलिए तीन बटा चार दो बटा तीन से बड़ी है। उदाहरण छह, चार बटा पाँच और पाँच बटा छह की तुलना कीजिए। हल, ये असमान भिन्न हैं, इनके अंश भी भिन्न भिन्न हैं। आइए इनकी तुल्य भिन्नों को लिखें। चार बटा पाँच बराबर आठ बटा दस बराबर बारह बटा पंद्रह बराबर सोलह बटा बीस बराबर बीस बटा पच्चीस बराबर चौबीस बटा तीस बराबर अट्ठाईस बटा पैंतीस बराबर आदि आदि। पृष्ठ एक सौ पैंसठ। पाँच बटा छह बराबर दस बटा बारह बराबर पंद्रह बटा अठारह बराबर बीस बटा चौबीस बराबर पच्चीस बटा तीस बराबर तीस बटा छत्तीस बराबर आदि आदि। समान हर वाली तुल्य भिन्न हैं चार बटा पाँच बराबर चौबीस बटा तीस और पाँच बटा छह बराबर पच्चीस बटा तीस। चूंकि पच्चीस बटा तीस चौबीस बटा तीस से बड़ी है, इसलिए पाँच बटा छह चार बटा पाँच से बड़ी है।
ध्यान दीजिए कि तुल्य भिन्नों का समान हर तीस है, जो पाँच गुणा छह के बराबर है। यह पाँच और छह का एक सार्वगुणज है। इसलिए दो असमान भिन्नों की तुलना करते समय हम पहले इन भिन्नों की ऐसी तुल्य भिन्नें ज्ञात करते हैं जिनमें इनके हरों के सार्वगुणज हों। उदाहरण सात, पाँच बटा छह और तेरह बटा पंद्रह की तुलना कीजिए। हल, ये असमान भिन्न हैं। पहले हमें छह और पंद्रह के सार्वगुणज वाली तुल्य भिन्नें ज्ञात करनी चाहिए। अब पाँच गुणा पाँच बटा छह गुणा पाँच बराबर पच्चीस बटा तीस, तेरह गुणा दो बटा पंद्रह गुणा दो बराबर छब्बीस बटा तीस है। चूंकि छब्बीस बटा तीस पच्चीस बटा तीस से बड़ी है, इसलिए तेरह बटा पंद्रह पाँच बटा छह से बड़ी है। ल स क्यों? छह और पंद्रह का गुणनफल नब्बे है। स्पष्टतः नब्बे भी छह और पंद्रह का एक सार्वगुणज है। हम तीस के स्थान पर नब्बे का भी प्रयोग कर सकते हैं, इसमें कोई गलती नहीं होगी। परंतु हम जानते हैं कि छोटी संख्याओं के साथ कार्य करना अधिक सरल और सुविधाजनक होता है, इसलिए हम सार्वगुणज को अधिक से अधिक छोटा लेना चाहेंगे। इसीलिए समान हर बनाने के लिए हरों के ल स को प्राथमिकता दी जाती है। प्रश्नावली सात दशमलव चार। एक, प्रत्येक चित्र के लिए भिन्नों को लिखिए। भिन्नों के बीच में सही चिन्ह छोटा, बराबर अथवा बड़े का प्रयोग करते हुए इन्हें आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। पृष्ठ एक सौ छियासठ। सी दो बटा छः, चार बटा छः, आठ बटा छः और छः बटा छः को Sankhya Rekha पर दर्शाइए। दी हुई भिन्न के बीच में उचित चिन्ह छोटी या बड़ी भरिए। पाँच बटा छः डैश दो बटा छः, तीन बटा छः डैश शून्य, एक बटा छः डैश छः बटा छः, आठ बटा छः डैश पाँच बटा छः। दो, भिन्नों की तुलना कीजिए और उचित चिन्ह लगाइए। ए तीन बटा छः डैश पाँच बटा छः, बी एक बटा सात डैश एक बटा चार, सी चार बटा पाँच डैश पाँच बटा पाँच, डी तीन बटा पाँच डैश तीन बटा सात। तीन, ऐसे ही पाँच और युग्म लीजिए और उचित चिन्ह लगाइए।
चार, निम्न आकृतियों को देखिए और भिन्नों के बीच में उचित चिन्ह बड़ी, बराबर या छोटी लिखिए। ए एक बटा छह डैश एक बटा तीन, बी तीन बटा चार डैश दो बटा छह, सी दो बटा तीन डैश दो बटा चार, डी छह बटा छह डैश तीन बटा तीन, ई पाँच बटा छह डैश पाँच बटा पाँच। ऐसे ही पाँच और प्रश्न बनाइए और अपने मित्रों के साथ उन्हें हल कीजिए। पृष्ठ एक सौ सड़सठ। पाँच, देखें कितनी जल्दी आप करते हैं। उचित चिन्ह भरिए, छोटी, बराबर या बड़ी। ए एक बटा दो डैश एक बटा पाँच, बी दो बटा चार डैश तीन बटा छः, सी तीन बटा पाँच डैश दो बटा तीन, डी तीन बटा चार डैश दो बटा आठ, ई तीन बटा पाँच डैश छः बटा पाँच, एफ सात बटा नौ डैश तीन बटा नौ, जी एक बटा चार डैश दो बटा आठ, एच छः बटा दस डैश चार बटा पाँच, आई तीन बटा चार डैश सात बटा आठ, जे छः बटा दस डैश तीन बटा पाँच, के पाँच बटा सात डैश पंद्रह बटा इक्कीस। छः, निम्नलिखित भिन्न तीन अलग अलग संख्याएँ निरूपित करती हैं। इन्हें सरलतम रूप में बदलकर उन तीन तुल्य भिन्नों के समूहों में लिखिए। ए दो बटा बारह, बी तीन बटा पंद्रह, सी आठ बटा पचास, डी सोलह बटा सौ, ई दस बटा साठ, एफ पंद्रह बटा पिछहत्तर, जी बारह बटा साठ, एच सोलह बटा छियानवे, आई बारह बटा पिछहत्तर, जे बारह बटा बहत्तर, के तीन बटा अठारह, एल चार बटा पच्चीस। सात, निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। लिखिए और दर्शाइए कि आपने इन्हें कैसे हल किया है। ए क्या पाँच बटा नौ चार बटा पाँच के बराबर है? बी क्या नौ बटा सोलह पाँच बटा नौ के बराबर है? सी क्या चार बटा पाँच सोलह बटा बीस के बराबर है? डी क्या एक बटा पंद्रह चार बटा तीस के बराबर है? आठ, इला सौ पृष्ठों वाली एक पुस्तक के पच्चीस पृष्ठ पढ़ती है। ललिता इसी पुस्तक का आधा भाग पढ़ती है। किसने कम पढ़ा?
नौ, रफीक ने एक घंटे के तीन बटा छह भाग तक व्यायाम किया, जबकि रोहित ने एक घंटे के तीन चौथाई भाग तक व्यायाम किया। किसने लंबे समय तक व्यायाम किया? दस, पच्चीस विद्यार्थियों की एक कक्षा ए में बीस विद्यार्थी साठ प्रतिशत या अधिक अंक लेकर पास हुए और तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा बी में चौबीस विद्यार्थी साठ प्रतिशत या अधिक अंक लेकर पास हुए। किस कक्षा में विद्यार्थियों का अधिक भाग साठ प्रतिशत या अधिक अंक लेकर पास हुआ? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.